हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? बढ़िया। चले बेटा, I welcome you all to my class SHAHID SIR'S EDUCATION POINT। तो बेटा ये क्लास जो है it is for psychology and my dear we are talking about ORGANIZATION PSYCHOLOGY। तो ORGANIZATION PSYCHOLOGY या इंडस्ट्रियल PSYCHOLOGY या वर्क प्लेस PSYCHOLOGY, ये ऑलरेडी हमने कॉन्सेप्ट जो है आपको पढ़ाया है। तो इसका जो लास्ट टॉपिक है यूनिट नंबर वन को लेकर, वो क्या है? Challenges and opportunities of ORGANIZATION PSYCHOLOGY। इससे पहले और एक, इससे पहले और एक क्वेश्चन था वहाँ पे, स्टेटस ऑफ ORGANIZATION PSYCHOLOGY। देखो बेटा, अगर वो क्वेश्चन वहाँ पे आता है स्टेटस एंड करंट इश्यूज, ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव्स भी ऑलरेडी मैंने आपको बताए हैं। तो करंट चेंजेस आप ये भी लिख सकते हो, चैलेंजेस लिख सकते हो, ये एक ही क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं बेटा। जितने भी ऑब्जेक्टिव्स मैंने आपको बताए वो आप लिख सकते हो स्टेटस के अंदर भी कि ORGANIZATION PSYCHOLOGY का मतलब क्या है, why of ORGANIZATION PSYCHOLOGY, ORGANIZATION PSYCHOLOGY क्यों इंपॉर्टेंट है और हम ये क्यों पढ़ते हैं। तो ऑब्जेक्टिव्स में मैंने आपको ये सब बताया है। अगर वहाँ पे स्टेटस ऑफ ORGANIZATION PSYCHOLOGY आता है तो आप इनको ऑब्जेक्टिव्स में भी लिख सकते हो, you can write that in terms of objectives as well, ठीक है। तो आज जो हमारा लास्ट टॉपिक है यूनिट नंबर फर्स्ट को लेकर, what is that? That is challenges and opportunities of ORGANIZATION PSYCHOLOGY। कौन-कौन से चैलेंजेस फेस करने होते हैं किसी ORGANIZATION में? देखो, जब एक इंसान किसी ORGANIZATION में चला जाता है तो एक मोटिव लेकर वो वहाँ चला जाता है। वो कहता है कि जब मैं ORGANIZATION किसी कंपनी में चला जाऊँ, किसी वर्क प्लेस में चला जाऊँ, तो मुझे वहाँ पे ये ये चीज़ें मिलनी चाहिए, ठीक है, वो अपने तरीके से सोचता है। लेकिन बेटा क्या ORGANIZATION जो है, अपनी कंपनी जो है, उनको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, उनको क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ती हैं, वो हम यहाँ पे बात करेंगे। देखिए, ORGANIZATION में जब इंडिविजुअल जाता है उसका बिहेवियर अलग होता है, तो उसके हेल्थ को लेकर, उसके बिहेवियर को लेकर, कम्युनिकेशन स्किल्स को लेकर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कंपनी को देखना होता है और देखने के बाद वो इसको रिक्रूट करता है कंपनी। अब ये कंपनी इंडिविजुअल के लिए क्या करेगी ताकि जो इंडिविजुअल है उसकी परफॉर्मेंस कंपनी में बढ़ जाए। आपने बहुत जगह देखा होगा कि बंदा बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन जो उसका बॉस है वो इसको रेनफोर्समेंट नहीं कर रहा है, तो वो डीमोटिवेट हो जाता है और डीमोटिवेट होने की वजह से वो कंपनी को छोड़ देता है।
या कभी-कभी आप लोगों ने ऐसे इंसानों को भी देखा होगा कि कोई बंदा काम कम कर रहा है लेकिन उसका जो बॉस है उसको इतना मोटिवेट करता है, उतना रेनफोर्समेंट करता है, उसको क्या, उसको लगता है कि भाई मैंने काम इतना तो ज़्यादा नहीं किया बट मुझे रेनफोर्समेंट ज़्यादा मिल रहा है, तो उसका इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ने लगता है और वो कंपनी के लिए ज़्यादा काम करता है। तो यही सारी चीज़ें हमें बताएं कि अगर आप किसी कंपनी में हो, आप क्या एक्सपेक्ट करते हो कंपनी से, इन टर्न कंपनी आपसे क्या एक्सपेक्ट करती है। It's a two way process my dear. ये ऐसा नहीं है कि आपने कंपनी में ज्वाइन किया, आपको हैंडसम सैलरी मिल गई तो you are satisfied. No my dear, company को भी देखना है कि कंपनी कहेगी कि भाई अगर इस बंदे को मैंने हायर किया, ये कंपनी को क्या दे सकता है। तो याद रखना है कंपनी में customer is very important, service is very important, skill is very important, productivity is very important, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है एंड खासकर मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये सारी चीजें एक चैलेंज होता है कंपनी में, तो इन चैलेंजेस को कैसे वो टैकल करता है वो कंपनी बेहतर जानती है। उसको अलग-अलग स्ट्रैटेजीज होती है कि वो कस्टमर को कैसे सेटिस्फाई करे या इंडिविजुअल को, वो उस इंडिविजुअल को जो उसने अपनी कंपनी में रखा उसको कैसे मैं सेटिस्फाई रखूं ताकि वो अच्छी तरह से काम करे और कंपनी भी चले। ठीक है, ये सारी चीजें हमें ORGANIZATION PSYCHOLOGY में पढ़नी होती है कि एक, एक इंसान का बिहेवियर एक कंपनी में कैसा होता है। How when you study the individual's behavior when the individual is working in any company, is working at any working place, तो वर्किंग प्लेस पे इंसान का बिहेवियर कैसे होता है, अगर हम वो चीज पढ़ेंगे तो we are dealing with ORGANIZATION PSYCHOLOGY. I hope it this is very clear to you. इसमें इससे पहले मैंने दो तीन लेक्चर्स इस पे दिए हैं तो आपको इजीली अंडरस्टैंड हो गया होगा कि what ORGANIZATION PSYCHOLOGY actually is. तो यहां पे बेटा मैं हाईलाइट करूंगा उन पॉइंट्स को जिससे आपको ये क्लियरली समझ आएगा कि what are the challenges and what are the opportunities of ORGANIZATION PSYCHOLOGY और we can say industrial psychology. सही है ना बेटा? ओके, तो चलते बेटा स्टार्ट करते हैं। जब एक इंसान किसी कंपनी में चला जाता है तो वहां पे सबसे पहला चैलेंज कंपनी के लिए क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या होता है, तो इसको इंप्रूव पीपल स्किल। तो ये इंपॉर्टेंट है। स्किल्स का मतलब क्या है? आपकी कम्युनिकेशन, आपके, लीडरशिप क्वालिटीज, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। देखो कंपनी आपको ऐसे ही हायर नहीं करती है, वो कुछ ना कुछ आप में देखती है।
तो देखने के बाद वो कंपनी में आपको रिक्रूट करता है और उसके बाद जो भी आपके अंदर स्किल्स होते हैं उनको इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा है। तो company is providing you the opportunity so that you can improve your skills. The people that work in any organization, they have to improve their skills, क्योंकि उनको कस्टमर के साथ बात करनी होती है, उनको मैनेज करना होता है, उनको क्वालिटी देनी होती है, उनको प्रोडक्टिविटी प्रोड्यूस करनी होती है। तो ये सारी चीजें एक चैलेंज ही तो है एक ORGANIZATION के लिए। तो पहला पॉइंट है हमें ORGANIZATION में, किसी भी ORGANIZATION में the first thing that you have to remember, improve people skills. Improve people skills, ये तो इंपॉर्टेंट है। Number second, improving quality and productivity, very nice. देखिए भाई, ORGANIZATION क्यों है? ORGANIZATION को क्वालिटी चाहिए। ORGANIZATION अगर बेटर क्वालिटी है तो प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होगी। देखो, कोई ORGANIZATION, किसी ORGANIZATION में जब कोई प्रोडक्ट सेल होता है, अगर वो प्रोडक्ट बढ़िया है, क्वालिटी उसकी ज्यादा है, तो सच बोलो आने वाले दिनों में उसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी, कम होगी? ज्यादा होगी, क्योंकि quality is very important. Quantity उतना ज्यादा मैटर नहीं करते हैं जितना क्वालिटी मैटर करती है। तो ये भी एक चैलेंज है बेटा, किसी भी ORGANIZATION में इंप्रूव करना होता है। When you improve the quality, definitely, because quality is directly proportional to the productivity. The better the quality is, the better is the productivity. Are you getting my point? So quality and productivity को इंप्रूव करना ये भी एक जबरदस्त चैलेंज है ORGANIZATION PSYCHOLOGY में, याद रखना बेटा। This is second one. Okay, number, number, number third. अब देखिए, आपकी कंपनी में, किसी भी कंपनी में बहुत सारे लोग काम करते हैं और वो different culture, different, uh, regions, different language, different religion से बिलोंग करते हैं, यानी देयर इज डाइवर्सिटी। तो ORGANIZATION को ये चैलेंज बन जाता है कि एक ही छत के नीचे बहुत सारे, uh, मतलब बहुत सारे diversity of employees are there. कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, तो सारे एक ही छत के नीचे काम कर रहे हैं। तो ये भी एक चैलेंज हो जाता है किसके लिए? किसी भी ORGANIZATION के लिए। तो वो ऑर्गेनाइज करना, यानी मैनेज, कैसे मैनेज करेंगे work force diversity. Work force diversity यहां का मतलब क्या है? देखिए, आप एक ORGANIZATION चला रहे हो, ठीक है, तो ORGANIZATION चलाने के लिए आपको लोगों की जरूरत है। तो लोग आपके कंपनी में आएंगे, कोई एक कल्चर से बिलोंग करता है, कोई दूसरे कल्चर से, कोई तीसरे कल्चर से, यानी बहुत सारी work for diversity, diversified people will enter into your company.
तो आपको अकॉर्डिंगली डील करना है। आप ये नहीं सोचोगे कि भाई ये अगर ये आपकी ज़ात से बिलोंग करता है तो आप इसको ज़्यादा ही रेनफोर्समेंट दोगे, तो ये मेरे ज़ात से नहीं है तो इसको आप इग्नोर करोगे, नहीं। तो आपको ये देखना है कि मेरे लिए ये कंपनी है, कंपनी ज़ात पात को नहीं देखती है, कंपनी क्या देखती है, आपका वर्कफोर्स। तो ये जो वर्कफोर्स, ये आपको अब इन पीपल के साथ डील करना है, not because they belong to the different customs and different religions, no, they are all one, they are under your company. तो आपको हर किसी के साथ यूनिफॉर्म अप्रोच करना है, समझ आए? तो ये भी एक जबरदस्त चैलेंज है। बहुत सारे ऐसे कंपनीज में आपने देखा होगा कि बहुत सारे मतलब जो डिफरेंट सेक्शन से बिलोंग करते हैं उनको इल ट्रीट किया जाता है। कोई बंदा मतलब अच्छे सेक्शन ऑफ द सोसाइटी के साथ डील करता है उसको अच्छे से ट्रीट किया जाता है। तो there is discrimination on the basis of colour, caste and gender, right? तो आपकी कंपनी में मेल भी आएंगे, फीमेल भी आएंगे, आप ऐसा नहीं करेंगे कि मेल को आप ज़्यादा इंपॉर्टेंस दोगे और फीमेल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दोगे, या आप फीमेल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दोगे और मेल को इंपॉर्टेंस नहीं दोगे। तो you have to keep in mind कि there is always workforce diversity और हमें इसको मैनेज करना ही पड़ेगा। तो ये भी एक ज़बरदस्त चैलेंज और अपॉर्चुनिटी बन जाता है किसके लिए, ORGANIZATION PSYCHOLOGY के लिए। I hope बेटा it is clear to you. Number, number four, okay, जो सबसे ज्यादा देखिए, अगर हम पुरानी जमाने की बात करेंगे, there was no concept of technology. अभी आप देखेंगे कि कंपनीज के अंदर टेक्नोलॉजीज इन्वॉल्व्ड है। आज से 10 या 20 साल पहले there was no computerized system, no, so many people were working in the company. Nowadays जो कंप्यूटर है it has replaced many persons. तो जहां पे 10 बंदे लगते थे ना, वहां पे एक कंप्यूटर काफी है। एक कंप्यूटर पे एक बंदा बैठ गया, वो 10 बंदों का काम कर सकता है, सही है ना? तो ये भी एक जबरदस्त चैलेंज है बेटा। तो यहां पे देखिए, stimulating innovation and change, change is always there, we have to welcome the change, that is a positive change. अभी आप कंपनीज में देखोगे कि वो computer is the best example my dear. और जो, जो बंदे, जिस बंदे को आप कंपनी में रखोगे तो इसको, इस चेंज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। Innovation and changes is always there, इसको एक, ये भी एक चैलेंजिंग फैक्टर बन जाता है किसके लिए, ORGANIZATION PSYCHOLOGY के लिए। And number 5 is total quality management, total T Q M, total quality management में आपका सब कुछ आ जाता है। कस्टमर, आप कौन सी सर्विस दे रहे हो, कौन सर्विस दे रहा है, किस तरह की सर्विस दे रहा है, quality, productivity, customer service, all the things come under what, total quality management.
पूरी कंपनी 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 में लोग लोग क्या काम कर रहे हैं, कैसे काम कर रहे हैं, किन के लिए काम कर रहे हैं, कस्टमर के लिए। Is customer satisfied with the company? Is the people who are working in the company, are they providing a good service to the customers? How is the attitude of the boss towards the employees in the company? ठीक है ना? तो how company is producing productivity, customer satisfaction, service, and so all these things holistically, that is called total quality management, TQM. ये क्वेश्चन आ सकता है। ओके, आज आप देखते हो कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होती है बिजनेस को लेकर। आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, ऑनलाइन शॉपिंग की, तो आपका प्रोडक्ट घर आ गया। तो ये ये इनोवेटिव चेंज, ये भी एक जबरदस्त चैलेंजिंग है। तो we must we must be knowing this concept, that is electronic organization. Electronic organization or you can say e commerce. तो electronic organization and e commerce, this is also a challenge and opportunities of organization psychology. I hope beta these five or six points are very much clear. ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि बेटा आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया। If really then like my video and share my video. और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। और वन मोर थिंग बेटा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा क्या मैं इस सब्जेक्ट को लेकर नोट्स प्रिपेयर करूं कि ना करूं। अगर बहुत सारा मुझे रेस्पॉन्स मिला तो I am going to prepare notes on this subject, otherwise मेरे पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं है। अगर आप मुझे बोलते हो कि सर हमें इस पे भी नोट्स चाहिए तो I am going to start preparing the notes on organization psychology. बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। Thank you, may Allah bless you and keep always learning.